सुसान सिंग राजपूत आत्म हत्या मामला किसकी बात सत कैम वीडिया में दिखाई जा रही है उस पर कर सकते हैं भरोसा या फिर मुंबई पुलिस का जो जांच है ओ है सही बताएंगे बिश्तार से नमस्कार आप देख रहे हैं एमेने ट्वर्ड और आप सभी का स्वागत ह चैनल को पहली बारा है तो चैनल को सस्क्राइब कर दे और बैल आइकन का बटन जरूर दबाएं जैसा कि आप लोग अभी परती दिन देख रहे होंगे कि जैसे ही सुबह होती है तभी से साम तक रात तक हरे घंटे में सुसान सिंग राजपूत से जुरी हुई एक ना एक परा खुलासा हरे एक टीवी चैनल बर होता रहता है चाहे वो कोई भी चैनल हो हरे घंटे में एक नया खुलासा आ जाता है एक नई जनकारी आ जाता है और वो कहां से आती है यो तो वही लोग जाने लेकिन हरे घंटे में नया उनलोका का खुलासा होता है नया अपडेट ह होता है तो अभी इसमें बहुत सारे सवाल है और कहीं न कहीं जिस तरीके से मीडिया जूर्टी चीजे चला रही है जूर्टी चीजे जो है डिखाया जा रहा है उसका जो है आज हम कुछ हैक्ट के साथ बात करेंगे कि केसे कुछ मीडिय tutorials इस पर भर ouais के साथ-णूर्या पहले बात करेंगे हम उस न्यूज चाइनल की जो की कहेंते हैं कि हमारे चाइनल पर सिर्फ न्यूज ही देते हैं हम सिर्फ समसाद देते हैं गाना बजाना नहीं करते हैं आप लोग समझ चुके होंगे कि वो कौन चाइनल है हम नाम नहीं लेंगा चाइनल का जैसा कि आप लो तो SM 금C और बेखल उसको कुछ दिन पहले जो एक दिशानाम की लड़की ने अत्मत्या की थी उसको बताया जा रहा है को सुसांती राजपूद के एकस मेनेजर थे तो कहा जा रहा है कि सुरज 금C और तिशा थी उन दोनों के भी समन थी जिस पर सुरज पंचुली ने कहा था कि हम दोनों जीवण में कभी नहीं मिले हैं और हम उनको जांते भी नहीं है जिस पर जो एक मीडिया चैनल है जो की कहते हैं हम सिर्फ और सिर्फ सुच दिखाते हैं और खबर दिखाते हैं उसका एक दिन का कवरेज ही इस बात पर था कि नहीं वो जूट बोल रहे हैं और उन लोगों ने पहले भी एक दूसरे के साथ मुलाकात की है जिस पर एक फोटो भी भाइरल किया गया था एक फोटो था जिसमें तीन चार लोग दिखाई दे रहे थे ज इस लड़की को उस फोटो में दिशा बताया जा रहा था दरासल उस दिशा नहीं कोई और था जिसके पूरी डिटियल्स जो सुरज पंचोली है उन्होंने अपने ट्वीट के माध्यम से दिया और साथी साथ वो जो लड़की थी उसको भी उसमें टैग किया और बताया कि हो यह है बाद में उस ट्वीट का रिपलाई करते हैं उन्होंने भी कहा ठेंक्यू पर तुरूथ याने कि जो सचाइब बताने के लिए धन्याबाद तो कहीं ना कहीं जो न्यूज चाइनल है उपूरी तरीके से एक्सपोज हो गयी कि कि किसी को फसाने के लिए जबरदस्त थी उसकी खिलाब जो है निगेटिव कैमपेण निगेटिव न्यूज को चलाया जा रहा है वो भी सिर्फ एक घंटे दो हंटे नहीं बलकि पुरा दिन और उस पर कई बरे बरे डिवेट भी होते हैं ये सिर्फ एक चैनल ही नहीं ये निव सभी ने चलाई थी लेकिन उस च चैनल की अगर हम बात करें जो की बड़सों से तबाक कर रहे हैं कि हम नमर वन पर है कोई हमारे दूर दूर तक नहीं है आप लोग बहतरीन तरीके उसका भी नाम जानते हो के हम नाम नहीं लेंगे उस चैनल ने तो कितने जुट बोले हैं अगर हम उसकी गिंती करने बेठे तो सुबह से साम हो जाएगे लेकिन हम आप लोगों वो कुछ जो बरे बरे जुट है जो परदा पास हो चुका है उसके बारे में बात करेंगे पहला जुट जो उस चैनल की एक बरिष्ट एंकर जो की बहुत सारा परग्राम करती है और बहुत ज़्यदा पॉपूलर है उस सबसे बरी जुट बात है और इस बात को मुझे साबित करने की जरूरत नहीं है आज तक की ही आप लोगों को रिपोर्ट देखिए सबसे पहला जिसमें ये कहा जा रहा होगा कि जो सुसान सिंके पिता है उसने बिहार में रिपोर्ट दर्ज कराई है और उससे पहले की इस मामले पर आज तक की कवरेज देखिए तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि क्या रिपोर्ट से लाई और क्या कहा गया है तो इसमें मुझे कुछ कहने की जरूरत भी नहीं परेगी वहीं अगर हम अगली जूट जो कि उस साइनल की है अगर हम उसकी बात करें तो आप लोगों को बता दू कि जो रिया चत्रवर्टी है और जो मुंबई पूलिस की बांदरा की डिजी पी है जो कि इस केश की पूरी चान बिन कर रहे हैं देख रहे हैं उन दोनों को बीच तीन चार बार संपर्ख हुआ था जिसमें कॉल डिटियल्स के माध्यम से उनको ये पता चली थी लेकिन इस पर कुछ जानकारी लिए बीना अपने मन से इसमें निचलाने लगे कि सायद इसलिए फॉन किया होगा कि हम वाट्सप पर बात करते हैं फलाना करते हैं चिलाना करते हैं ऐसी ऐसी भ्रामक रिपोर्ट चलाई गई वह भी बिल्कुल गलत जिसको बाद में मुविपुलिस ने खंडन किया और बताया कि ये सारी बाते उस समय की है जब उनका रिपोर्ट उनका जो बयान है वह दर्ज करना था तो इस पर भी बीना चानकारी के दर्शकों को जो आम दर्शक होते हैं उनको भ्रमित करने के लिए और किसी को बदनाम करने के लिए इतना बला जो है सरियंत्र रचा गया और इस तरीके की जूठी खबरे फेलाई गई जिसका भी आप लोगोंने सायद देखा ही होगा अगर नहीं देखा है तो उन लोगों का दो पूरा यूटूपर लाइब हो यह वो अपने घड को छोड़ कर चली गई है वियार तो इसको नहीं मिल रही है उस समय भी डीजीपी के संपर्ग में थे मुंबई डीजीपी के इस तरीके के भी दावा कर दिया गया जो की बिलकुल भी निराधार था क्यूंकि जो कॉल रेकॉर्ड आये है वो उससे पहले पहले देट के ँस डेट की है ही नहीं लेकिन उन लोग hen इस तरीके से उसको चलाया और इस तरीके से उसको सक साबित करने की कोशिझ की ठाकि जो सभी शक है वो डीजीपी जो बुमबई के है बन्दरा के उन पर और रिया चक्रपठी पर चले जाए तो इस तरीके के कव्रे योही बहुत लंबा हो जाएगा तो आखरी जूट उन लोगों का उस दिन का है अगर आप लोगों को याद हो तो चब रिया चक्रबर्ती इडी के सामने पेस हुई थी उस दिन की रिपोर्ट और उसके दिन एक दिन पहले की रिपोर्ट देखे तो आप लोगों को बिल्कुल साप साप समझ में आ जाएगा कि कितना जादा ये लोग जो है घुमा फिरा के न्यूज को दिखाते हैं उसी चाइनल पर ये बताया गया अब वह अपने मुवमेबाले जो उनके घर है उसमें वापस आ चुकी लेकिन उसके जो दूसरी दिन थी उसमें क्या दिखाया जाता है कि नहीं वाईसा वो तो उस घर में थे इने पता नहीं कहां चाहिए किसी को पता ही नहीं चला वो तो अफ़वा फिला दी गई थी कि उस घर में नहीं है वाच्में से भी बात हो गए उन लोगों की जो बता रहे है कोई 2 दिर पहले आया था कोई 6 दिर पहले आया था तो इस तरीके की भ्रामक परचार किया जा रहा है कि मानो मेडिया जो है कहीं न कहीं ये बात बिल्कुल असपर्ष्ट तरीके से साबित करन तो जो भी सच होगा वो तो सामने आये गाहिं लेकिन किसी पर इस तरीके के आरोप लगाना और मान कर चलिए कि आगे की दिन में सभी के दिन मीट के लल मान कर चलिए तो कि अभी कैणे घकार बर्टी को So auto privacy आम करेंगे में आगे हिसके अपता विशुर्ट अभी में का मीडिया ने बना दिया है तो इस ते जो है उसकी केरियर बढ़वाद हो सकती है जो आप महत्या करने की उक्साहट कहते हैं वह भी हो सकता है लेकिन गेट जिमाबार पुर्ण तरीके से किसी के खिलाब बिना किसी तथ्य के वह भी जो रेकॉर्ड है उसको दोर मरोड कर आत्मत्या के पीछे कौन-कौन था किसा था इसने पैचे लिए किस ने उक्साया तो इस सारी बाते एक अलग है अब जीव आजीव तरीके के बाते मिडिया में हो रहे है मान ले जीव कोई मीडिया के रहा है कि सुसान सिंग को उनके डीदी के साथ नहीं जाने दिया उसको में के अगर इसा कि घर में प्र Alberica बनाया जा रहा था लेकिन सुसान सिंगْ से चोए मैहने पहले तक मीडिया में सबबर्शनिक रूप से भी आते थे पर म송 करने जाते थे तुमान लेजिए उनके साथ इतना प्रेसर हो रहा का इतना हथा रहा तो बाहर भी बता सकते थे या फिर जैसे कि आप लोगों के पता होगा कि जिस तरीके की बताया जा रहा है कि उनके दिदी लेने आई लेकिन वो सुसांतिंग्स राजबूत उनके साथ नहीं अताज चल रही है तो इस पर अभी तरीके से जात चल रही है जो रिपोर्ट आएगी जो इसमें पुलिस इडी या फिर सीवी आई का रिपोर्ट आएगा वो भी हम आप लोगों को बताएंगे ही बिना किसी भेदभाब के पिल्कुल असपस्ट तो बने रहे चैनल पर और यह वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो जो शेयर कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा चैनल पर पहली बार आया है या फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए लाइकन का बटन दबा देजे क्यूंकि यहां पर ऐसे ही निस्पक्ष खबरें मिलेगी नहीं तो क किसी के तरब जुका हुआ नहीं तो किसी की पैड़ी करती हुई बिल्कुल मिस्पक्ष तो मिलेंगे बहुत दो नयावलेट के साथ बने रहे एमेनिटर पर धन्यवाद